नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz world India का खास शो भविष्यवाणी और मैं हूं आपके साथ काजोल नारायण। वैसे तो हर सप्ताह हम आपके लिए पूरे सप्ताह का राशिफल लेकर आते हैं और बताते हैं कि नए सप्ताह में आपकी नई शुरुआत कैसी होगी। इस नए एपिसोड में भी हम आपके लिए नए सप्ताह के बारे में बताने जा रहे हैं कि आपका आगामी सप्ताह कैसा रहने वाला है, आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है और कैसे इस सप्ताह को आप बेहतर बना सकते हैं। ये बताने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा जी। पंडित जी, बहुत स्वागत है आपका Newz world India में। पंडित जी, हर सप्ताह आप राशिफल बताते हैं अलग-अलग राशियों के जातकों का। आज भी हम वही बताएंगे, लेकिन उससे पहले मैं ये आपसे पूछूंगी कि ये जो आने वाला सप्ताह है, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कि एक बार फिर से कोरोना जो है वो बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। मार्च का आखिर आ रहा है और 2020 की हम बात करें तो मार्च के आखिर में ही कोरोना ने अपने पैर पसारे थे। आपको क्या लगता है कि क्या वैसी स्थिति एक बार फिर से भारत में देखने के लिए मिल सकती है?
रामो राजमणि सदा विजयते, रामं रमेशं भजे। रामेणाभिहितानि साचरचमू रामाय तस्मै नमः। रामन्नास्ति परायणं परतरं रामस्य दासोऽस्म्यहं। रामे चित्तलया सदा भवतु मे भो राम मामुद्धरः। ओम नमः शिवाय। नमस्कार। आपने काजोल जी जो प्रश्न किया है अभी, बहुत अच्छा प्रश्न है, लेकिन जो हमारी ज्योतिषी गणनाओं के आधार पर ऐसी स्थिति दोबारा नहीं आने वाली है।
जी, हम्म।
थोड़ा बहुत अप डाउन चलता रहेगा, लेकिन ये फिर से ख़त्म हो जाएगा। हिंदुस्तान में इस महामारी का आपको ज़्यादा प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा।
यानी कहा जा सकता है कि अ, 2021 भारत के लिए बेहतर साबित हो सकता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए पंडित जी, आगे बढ़ते हुए राशियों का रुख करेंगे। सबसे पहली राशि है mesh राशि। इस राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा अ, रहने वाला है, आर्थिक स्थिति उनकी कैसे रहने वाली है?
जी mesh राशि वाले जातकों को इस सप्ताह आपकी आर्थिक स्थिति सामान्य रहने वाली है।
जी।
कार्यक्षेत्र में उन्नति का नया मार्ग बनेगा।
जी।
घरेलू जीवन में मनमुटाव की स्थिति हो सकती है। मानसिक तनाव के कारण सिर में दर्द हो सकता है। वाहन आपको सावधानी पूर्वक चलाना है। सिर दर्द होने के कारण वाहन असावधानी से चलाएंगे, कोई दुर्घटना भी हो सकती है।
हम्म।
इसलिए आपके लिए हम एक उपाय और बता रहे हैं।
जी।
आप नित्य प्रति सूर्य को लाल पुष्प डालकर तांबे के लोटे से जल दें, अर्घ दें।
अगली राशि पंडित जी vrishabh राशि है। vrishabh राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कितना महत्वपूर्ण होने वाला है और क्या कुछ इसमें नया होने वाला है?
जी, vrishabh राशि वालों को व्यापार में नई योजनाएं क्रियान्वित होंगी।
हम्म।
प्रेम प्रसंगों में सफलता मिलने के आसार बन रहे हैं। जो लव लाइफ इनकी अच्छी रह सकती है। सप्ताह मनोरंजन से भरा हुआ रहेगा और खूब मौज मस्ती एवं क्रीड़ा आदि गतिविधियों में व्यस्त रहने वाले हैं।
जी।
काम करने के लिए समय संतोषजनक है। आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं।
जी।
vrishabh राशि वाले जातक नित्य प्रति एक शिव चालीसा का पाठ करें।
हम्म। यानी पंडित जी कहा जा सकता है कि जो vrishabh राशि वाले जातक हैं उनके लिए सप्ताह बहुत ही आनंद में रहने वाला है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल। और अगली राशि का रुख करेंगे। अगली राशि mithun राशि है। mithun राशि के जातकों के लिए क्या कुछ खास है?
जी
क्या इन्हें नए कारोबार में हाथ डालना चाहिए और धन लाभ के योग हैं क्या mithun राशि में?
बिल्कुल बिल्कुल। mithun राशि वालों का जो इस सप्ताह है, जिस काम में भी हाथ डालेंगे उसमें उनको उत्तम लाभ प्राप्त होगा।
जी।
आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए आप योजनाएं बनाएंगे।
हम्म।
पारिवारिक वातावरण में तनाव हो सकता है, लेकिन मित्रों से सामान्य सहयोग की प्राप्ति होगी।
जी।
आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं।
हम्म।
आप गाय को हरा चाला हरा चारा प्रतिदिन दें।
हम्म। प्रतिदिन।
जी
बिल्कुल। और पारिवारिक तनाव जो बताया जा रहा है, जो आपने बताया कि पारिवारिक तनाव हो सकता है, इसके लिए क्या कुछ कर?
जी जी। उसके लिए सट्टेबाजी से कुछ mithun राशि के जातकों को सट्टेबाजी से बचना होगा।
अगली राशि kark राशि है। kark राशि के लिए क्या खास रहने वाला है, कितना महत्वपूर्ण ये रहेगा सप्ताह?
इस सप्ताह kark राशि वालों को बातचीत हो या फिर व्यवहार हो, दोनों का ध्यान रखना है कि मर्यादा का हमसे उल्लंघन ना हो।
जी। हम्म।
और आजीविका के क्षेत्र में कार्यरत व्यक्तियों को अपने सहयोगियों के साथ तालमेल आदि बनाने की अत्यंत आवश्यकता रहेगी।
हम्म।
मंगलवार को अंतरंग क्षेत्र में निराशा हाथ लग सकती है और बुधवार को आप अपने अनुभव से जानकारियां हासिल करेंगे। आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं। kark राशि के जातक अपने गुरुजनों का सम्मान करें, गुरुजनों को उपहार भेंट करें।
जी। जी।
जी।
अंतरंग क्षेत्र से क्या तात्पर्य हो सकता है पंडित जी?
अंतरंग व्यक्ति की कुछ बातें अंतरंग होती हैं, वो अपनी निजी पर्सनल लाइफ का मामला है, अंतरंग से।
हम्म। बिल्कुल। अगली राशि singh राशि है और यहाँ समय क्या इनके लिए अनुकूल रहने वाला है पंडित जी?
जी, singh राशि वालों का समय अधिक अनुकूल नहीं है, इसलिए अपने दायरे में रहें।
हम्म।
अपने को दायरे में ना रखें और कोई जोखिम भी ना लें।
हम्म। हम्म।
जोखिम लेना नुकसानदायक होगा। बेहतर होगा अगर आप सहयोगियों और मित्रों के साथ अपने सौहार्दपूर्ण संबंध बनाए रखने की कोशिश करें। स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं। और आपके लिए हम उपाय बताने जा रहे हैं। आप नित्य प्रति बंदरों के लिए चना, गुड़ और चना मिला के डालें।
जी। हम्म।
दूसरा, कुछ अपना शुगर लेवल का भी ध्यान रखें। उच्च रक्तचाप के रोगी और शुगर के रोगी अपना विशेष ध्यान रखें।
जी। kanya राशि के जातकों के लिए क्या कुछ खास है, क्योंकि हमारी अगली राशि kanya राशि है और इनका जो पूरा सप्ताह है, नया सप्ताह कैसा रहने वाला है, क्या सुखमय रहेगा?
जी, kanya राशि वालों को जो है इस सप्ताह आपका ध्यान काम और स्वास्थ्य पर रहेगा। परिजनों के सहयोग से जीवन में खुशियां आएंगी।
हम्म।
धन के अपव्यय से बचें। अपव्यय से मतलब फिजूल खर्ची ना करें।
जी।
जीवन साथी की भावनाओं की कद्र करें। उसे कभी भी यह एहसास ना दिलाएं कि आप उसके बारे में नहीं सोचते।
हम्म।
आपके लिए सबसे ज़्यादा अपने जीवन साथी के बारे में सोचना चाहिए, उसको समझाना चाहिए कि आप उससे काफ़ी ज़्यादा शुभचिंतक हैं, आप उसका ध्यान रखते हैं। और आपके लिए उपाय है, आप भोजन में मेथी का प्रयोग करें।
जी, यानी पंडित जी कहा जा सकता है कि जो kanya राशि के जातक है वो उनके लिए खास मौका है कि अपने पार्टनर के साथ अपने रिलेशनशिप को मजबूत कर सकते हैं।
जी जी जी।
tula राशि अगली राशि है और tula राशि के जो जातक हैं उनके लिए कार्यक्षेत्र में क्या कुछ खास रहेगा और क्या उनके उपाय रहने वाले हैं?
जी, tula राशि वालों का यह सप्ताह कार्य क्षेत्र में इनके संपर्क बढ़ेंगे और उन संपर्कों से उनको भविष्य में लाभ की प्राप्ति होगी।
जी। हम्म।
मित्रों की सहायता से रुके हुए कार्य का भी समाधान होगा। सप्ताह के अंत में यात्रा के योग बनेंगे जो लाभकारी सिद्ध होंगे। घरेलू सुख सुविधाओं से वृद्धि होगी। अपने साथ साथ अपने परिवार के स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखें। मास्क लगाकर निकलें।
हम्म।
इनको स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। और इनके लिए उपाय है, शनिदेव के मंदिर में जाकर शनिवार के दिन तैलाभिषेक करें।
जी। हम्म। बिल्कुल, यानी अगर आप शनिदेव के मंदिर में जाते हैं, तिलाभिषेक कर, करते हैं तो परिवार जो मुसीबत है स्वास्थ्य को लेकर वो कहीं ना कहीं टल सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
vrishachik राशि अगली राशि है और vrishachik राशि के जो जातक हैं उनके लिए ये सप्ताह कितना खास रहेगा, क्या नकारात्मक चीजें रहेंगी या फिर सकारात्मक रहेंगी, पंडित जी हमें बताएंगे।
जी जी।
vrishachik राशि वालों का यह सप्ताह आपके प्रभाव, करिश्मा और सर्जनात्मक प्रवृत्तियां शिखर पर होंगी, मतलब उच्च होंगी।
जी। उच्च होंगी।
शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों की पढ़ाई में रुचि बढ़ेगी।
हम्म।
प्रेम संबंध मजबूत होंगे। व्यापार में लाभ एवं उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। इस सप्ताह आप जीत के पथ पर हैं।
पूरी तरह से मतलब ये सप्ताह vrishachik राशि के जातकों के लिए बहुत खास रहने वाला है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
कुछ खास उपाय?
आपके लिए आपके लिए उपाय है, हनुमान मंदिर में जाकर दे, देसी घी का दिया जलाएं।
जी। अगली राशि dhanu राशि है। dhanu राशि के जातकों के लिए जिस तरह से पंडित जी आप लगातार सारी राशियों के बारे में बता रहे हैं, dhanu राशि के जातकों के लिए क्या कुछ खास रहेगा?
जी, dhanu राशि वालों को यह सप्ताह खर्च की अधिकता के कारण उच्चाटन की स्थितियां आएंगी।
हम्म।
अपने खर्चे को कम करें सबसे पहले।
जी।
इस दौरान आपका व्यवहार अधिक आक्रामक हो सकता है।
हम्म।
वैवाहिक जीवन में कुछ खट्टा और कुछ मीठा रहेगा। विद्यार्थी वर्ग को बेहद मेहनत करने की जरूरत है। गुरुवार को रिश्ते, अवसर और विरोध एक साथ आपके जीवन में प्रवेश कर सकते हैं।
हम्म।
पॉजिटिव के साथ में निगेटिवता भी, सारा कुछ एक साथ में।
नेगेटिव भी।
इनके लिए उपाय है,
हम्म।
हनुमान जी का चोला चढ़ाएं।
और जो आक्रामक हो सकती है स्थिति, उसके लिए क्या कुछ खास कोई उपाय?
जी जी, इसके लिए इनको अपनी जेब में तुलसी का पत्र बृहस्पतिवार के दिन रखना चाहिए।
हम्म। अगली राशि maker राशि है। maker राशि के जो जातक हैं उनके लिए कार्यक्षेत्र में क्या बढ़ोतरी होगी, क्या उन्हें उन्नति प्राप्त हो सकती है?
जी, maker राशि के जो जातक हैं, यह सप्ताह कार्य क्षेत्र में इच्छित फलों की प्राप्ति होगी।
हम्म।
पेट में खराबी के कारण, क्योंकि आपका खान पान बिगड़ा हुआ होगा थोड़ा, तो पेट में खराबी के कारण गैस अथवा कब्ज की शिकायत हो सकती है।
जी।
खाने पीने का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। पारिवारिक जीवन हर्षमय रहेगा। धार्मिक कार्यों में भी समय यापन होगा।
हम्म।
विवाह या किसी पार्टी में जाते समय अपने खान पान का विशेष ध्यान रखें।
हम्म।
आपके लिए उपाय है कि अपने माता पिता की, अपने बुजुर्गों की सलाह मानें।
हम्म। अगली राशि kumbh राशि है। kumbh राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा और इनके लिए क्या उपाय रहेगा, कुछ खास मंत्र इनके लिए?
जी जी जी। kumbh राशि के जो जातक हैं, घूमने फिरने जाने से पहले अपने घर की सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम करके जाएं, क्योंकि इनके घर में कुछ अनहोनी की आशंका है, चोरी की भी आशंका है।
हम्म। हम्म।
परिवार में किसी से विवाद भी हो सकता है। प्यार का इजहार करने में कुछ समय लें। हो सकता है आप जिन भावनाओं को आप प्यार समझ रहे हो, ये मात्र आकर्षण हो।
जी।
आर्थिक स्थिति संतोषजनक हो सकती है।
हम्म।
आपके लिए उपाय हम बता रहे हैं, आप अपना तुला दान करें। और इसके साथ में एक मंत्र मैं आपको बता रहा हूं, ओम नमो भगवते रुद्राय नमः, इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करें।
अगली राशि meen राशि है। meen राशि की जो जातक है उनके लिए ये सप्ताह कैसा रहेगा? क्या उन्हें ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी या आसानी से उनके जो काम है वो सफल हो जाएंगे?
जी जी, meen राशि के जो जातक हैं इस सप्ताह उनके कार्य क्षेत्र में मध्यम फल प्राप्त होगा।
जी।
अत्यधिक दौड़ धूप करनी पड़ सकती है, व्यर्थ की दौड़ धूप कुछ ज्यादा हो सकती है।
हम्म।
शत्रु पक्ष पर विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, शत्रु हावी होने की कोशिश करेंगे। घर में मेहमानों का आना जाना लगा रहेगा। मानसिक और शारीरिक थकावट बनी रहेगी। आपके लिए उपाय है, आप गुरुवार का व्रत करें और उसके साथ ही ओम ह्रीम हराय नमः मंत्र का जाप करें।
बिल्कुल पंडित जी, 12 राशियां हो गई हैं जिसके बारे में आपने बहुत ही अच्छे से बताया कि उन्हें क्या उपाय करने हैं, क्या नहीं करने हैं, क्या उन्हें अच्छा करना है, क्या उन्हें किस तरह से अपनी तरक्की का ध्यान रखना है, हर क्षेत्र में उन्हें ध्यान रखना है। आखिर में खास मंत्र जो सभी राशि के जो जातक हैं उनके लिए हो।
जी, ओम नमः शिवाय। ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं भृत्यार्तिहं प्रणतपालभवाब्धिपोतं वंदे महापुरुष ते चरणारविन्दं। रोगानशेषानपहंसि तुष्टा रोष्टा तु कामान् सकलानभीष्टान् त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितां हाश्रयतां प्रियान्ति। ओम नमः शिवाय। नमस्कार।
तो आज के एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। अगले सप्ताह फिर लौटेंगे अगली राशियों के लिए कि अगले सप्ताह आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव होने जा रहे हैं। तब तक के लिए नमस्कार।